दोस्तों लास्ट वीडियो में हम लोगों ने दिस की कुछ प्रॉपर्टी देखी थी कि दिस किस तरीके से काम करता है और एक सिनारियो भी देखा था जहां हम अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं, राइट। तो आज हम लोग देखते हैं कि दिस जो है वो strict mode के साथ कैसे काम करता है, है ना। तो दिस को strict mode के साथ आ, काम कैसे करता है, तो ये मैंने फाइल ओपन की है। मैं क्या करता हूँ, इसको यहाँ कमेंट करता हूँ और ये जो फंक्शन हमने पहले बनाया था, ठीक है, उसी फंक्शन को मैं यहाँ पे आ, फिर से कॉल कर रहा हूँ, उसी फंक्शन को एग्जीक्यूट कर रहा हूँ। तो मैंने नीचे वाले कोड को कमेंट किया और ये जो फंक्शन मैंने बनाया था इसी फंक्शन को मैं दोबारा से अनकमेंट कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ मैंने बनाए थे दो वेरिएबल, एक बनाया था फर्स्ट नेम, एक बनाया था लास्ट नेम, और मैंने इनको एक फंक्शन के अंदर बनाया था और यहाँ पे मैंने इनको करवाया था एग्जीक्यूट, ठीक है। अभी मुझे आ, क्या करना है, यहाँ पे फिर मैंने पर्सन को किया था कॉल, तो ये पर्सन वेरिएबल को मैंने यहाँ पे कॉल किया था, ठीक है। तो यहाँ पे कंसोल लॉग पे मुझे कुछ रिजल्ट मिला था जो कि आया था अनडिफाइंड, अनडिफाइंड और दिस जब मैंने प्रिंट किया था तो दिस में मुझे विंडो ऑब्जेक्ट मिला था, ठीक है। अभी हम लोग क्या करते हैं कि दिस को use करते हैं strict mode में, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ use strict, S T R I C T, use strict, ठीक है। अभी हम लोग देखते हैं कि क्या हमको रिजल्ट मिलता है इसका। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे आ गई है एरर, क्या एरर आ गई, can not read property to undefined, क्योंकि यहाँ पे अगर हम लोग दिस को प्रिंट करेंगे, ठीक है, तो दिस जो है वो दिस मतलब यहाँ पे दिस जो पॉइंट करता है strict mode में, strict mode में हम लोगों ने दिस को प्रिंट किया है, तो दिस की जो वैल्यू है, राइट, अगर मैं इसको यहाँ पे आ, कुछ ऐसे कमेंट कर दूं और हम लोग दिस को प्रिंट करवा के देखते हैं कि क्या वैल्यू आती है, तो आप देख रहे हो कि दिस जो है वो अनडिफाइंड आ रहा है, राइट। और जो विंडो है, विंडो ऑब्जेक्ट तो हमारे पास अभी भी आ रहा है, right. Window dot F name में करूंगा तो क्या होगा, तो भी अनडिफाइंड आ रहा है। यानी कि जब strict mode में हम लोगों ने देखा था कि जब हम strict mode नहीं use कर रहे थे तब दिस किसको पॉइंट कर रहा था, विंडो ऑब्जेक्ट को पॉइंट कर रहा था। और अभी दिस किसको पॉइंट कर रहा है, अभी दिस जो है अनडिफाइंड को पॉइंट कर रहा है। इसका मतलब ये है कि strict mode में दिस की जो वैल्यू होती है वो अनडिफाइंड होती है। यहाँ पर आप देख रहे हो अनडिफाइंड आ गया वैल्यू और इसीलिए ये एरर भी आ गई। तो हम लोग क्या सोच रहे थे, हम लोग ऐसे सोच रहे थे कि अगर मैं यहाँ पे this dot first name लिखता, this dot first name, इसको मैं ऐसे कर दूं, right, this dot first name, और इसको मैं कर दूं this dot last name, this dot last name, और यहाँ पे मैं ये जो दोनों वेरिएबल है यहाँ पे ठीक है, इसको मैंने ऐसे कर दिया तो क्या होगा, तो भी एरर आएगी, क्योंकि दीस जो है वो strict mode में अनडिफाइंड को पॉइंट करता है, ठीक है। और हम लोगों ने एग्जीक्यूशन कंपाइलेशन के समय ये देखा था कि अगर हम लोग JavaScript में वेरिएबल को डिक्लेयर नहीं करते हैं, डायरेक्ट वेरिएबल को इनिशियलाइज कर देते हैं, तो जो ग्लोबल एरिया है उसमें वेरिएबल बन जाता है। लेकिन इस केस में ऐसा नहीं होगा क्योंकि हम लोग strict mode use कर रहे हैं, तो strict mode में जो दिस की वैल्यू होती है वो अनडिफाइंड होती है, ठीक है, और इसीलिए यहाँ पे एरर आ जाती है। तो strict mode का यही फायदा है कि जो एक्सीडेंटली हमसे जो एरर होती थी वो नहीं होगी, क्योंकि strict mode आपको यहाँ से आगे बढ़ने नहीं देगा। strict mode यहीं पे तीन लाइन नंबर थ्री पे ही एरर उन्होंने दे दी कि ये जो है वो आप इनिशियलाइज नहीं कर सकते। तो ये था दिस का बिहेवियर strict mode में कि दिस जो है वो विंडो ऑब्जेक्ट को पॉइंट नहीं करते हुए अनडिफाइंड वैल्यू रहती है strict mode में दिस की। अभी हम आगे दिस से रिलेटेड और भी सिनेरियो देखेंगे कि दिस और कैसे काम कर सकता है।